आप देख रहे हैं विजापूर इंफो में आपके साथ जाफर कलादगी विजापूर शहर की छोटा असार मस्जिद घांसमंडी जमाद के जेर एहत्माम इमसाल के आजमेने हज के लिए एक रोजा हज तर्वियती क्याम का इनकाद अमल में आया जिसमें मौलाना स्यद साधिक अनवारी अश्रफी ने आजमेने हज को मनासिकी हज की अदाएगी की तर्वियत देते हुए आजमेने हज की बहत्रीन रहनुमाई की इस तर्वियती कैम्प में सियासी कायद हमित मुश्रिफ की जमातवलों की जनिब से गुलपोशी भी की गई मस्जिद के सदरों अरकिन के अलावा मर्दों खवातीन आजमी ने हज की कसीर तैदाद देखने को मिली तर्वियत के बाद ताम का भी इंतजाम किया गया वाज़र है के घासमंडी जमात पिछले दो दहाईयों से काम्याब हज तर्वियती क्याम का इनकात करते आ रही है पॉल करें पॉलाद आसे पुजा रिष्करता हूं आप दो है कि आपको दुआ करो पूरे आलम को दुआ करो आज़ी लोका जयाकू स्लावाद कि आपको तावा बीचे नगर आएगा आपको शिडिया निचे उतादी पड़ी पड़ी आपको जैसे आप आपको लजी से आया एक नुबर केट से आए तो आप दुदंदी से आ रहे हैं आने के बाद आपको उतारना पड़ेगा निचे तो जैसे ही काबतुल्द आपको नजर आए नजर आते ही आप उहां खड़े रहे कर दोदो हातों को उठाए और दूआए वहां नाशिन उड़े हैं कियोंके आपको तरवियक के बताया भी आता है कि काबतुल्द आपको पहले नजर पड़ती है जो यह उता हमारे को तसकी गॉआ को पर दोद्द कर्माता है लेहादा उस खाले के सामें आपको पड़े लेगे हैं कि कि जिसकी तरफ आप जिन्दकी वारू करके आपने पड़ता हो उसकी किरा करता हो और उसके पिछे मैं नमाज पड़ता हो यह ज़ी कर रहे थे लेकिन आप दो कावाफ आपके सामने है तो लेहादा ज़जबात पर मनज़र रहता है अपने अपने तरिफेंपर जो है लोग ज़जबात को खामों नहीं रखें वहरहाल आप पक्रताओं करें हमको कहाँ के बार है करें जाले के बार हो जाए उस वक्त आप जर्जब मोगरां भी किये पारी जो पार्लाए करें तो आप बढ़े रेकर अपनी आवरतों से अपनी बेदाते हमारा तवाथ होगा तो कभी जो है तुम्हारा पाइड हथना होगा अपार में बार में शतर होगा तुम आगे निकड़ जाओं के पीछे हो जाए रहें तुम कावे के खरीब हो जाओं के कावे से दूर हो आप लिए पे गाबा देखें हैं काबदुला को पारे साइड पे लेकर बीच पे उसके अतराव क्या है वर्जिर है अतराव क्या है बर्शित के सामने के हिस्से में अत्राव से आपको कुछ कमाने नजराते हैं। किसले नजराते हैं। उल्लाहुए इति उनी कौपा कल रितो हमाय कौपा उन्हों पतकबल हूँ इति वे श्रुलिग चरे जो है लिए इति उनी कौपा पतकबल हूँ इतना गया पर है आई लोह मैं तेरे घर का कवाव करता हूँ साथ से कर पुर्ण परना आसाल गया वो दूर आप गया, आप थे करें, हजर अस्वत को छूँएगी, इसको छूँएगे, अब हजर अस्वत सब्सक्रोगा बदूर आपको चूँएगें, हजर अस्वत के बारे में ने इनला के भी हमिर के बताया, आप बस इतना इशारा करके अपने हात पूब लेगे तो वह आप ये हदर अस्वा को चूब किया तो ये खुब आप लोग जाएगा और इस तरह आप जहें जब दोरो हातों को उठाएं इस वाका जो है बिसमिल्लाइ अल्लाइ अबट करें और अपने हातों को चूब ले और पर उसके बाद तवाप शुरू करें तवाप शुरू करेंगे तवाप शुरू करने से पहले आप शुरू करने के आपको तो का करना है एक क्या है इस निवा करना है जूर सरा रमल करना है जैसे ही आप तवाप शुरू करेंगे आप लेहराम पेने में तवाप शुरू करे पहले दीन चक्कर में क्या करेंगे? रमल करेंगे. क्या करेंगे? रमल करेंगे. थोड़ा सा अकड़ कर चलेंगे. क्यों अकड़ कर चलना अभी? क्योंकि जबीन में तो अल्ला ताला ने फर्माया कि जब अकड़ करना चले. यह लाए ताला की रुखुम भिया है कित्ज है एक राम का कफड़ा बादे पर जो जो जाड़ा वो लिये तो बहतर अरब जिसम पर चपकर बढ़ता पत्ला ले तो आध पर अरिर के रवाब है, बिर्सक्मियात अ अच्छा आने अच्छा को जो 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 खते हैं आपटास माता वन्रेश कोशेटें, जो जो रहतर भाता ओव झींजाता, पर ज्म सो कौने ह organisms, यह सम दो स्क्राइक का जीए नatto कर दिए एक है टूज से को सकतरी लिए गुरे बडल — मढ़ाण Чईर मेरी कुल दोने साफ़ों इसमे घर्षई मी बाते हैं उसमे घर्षई मी पाते हैं और कीया हमिल्य क्यां पुर्सं अविस्वी माते हैं दो ये आप नार्मादी के अहराण दो है इसका रखे जैंगे कि नार्मदी इह पुर्ड़िया नमास पड़ते हैं जब कदाया आपको के यह असा होड़े के पड़े के नमास, पहली नमास, काहां जो आप फुलो होने पाप पर अभियार एली पे जो दो रखा नमास पड़ेगे, इसके बाद आपका सर जोड़े कुलार हैगा हमेशा, तो अभी आप अपने सर पर जोड़े जो रखाई पर लाप जोड़े कर जोड़े के लिए, उड़े कर सकते हैं। इस हजुन हजरात के पात गुमराप करना जाएगा है वो लोग अगर ना करें, वोग भी कोई हर्द नहीं है, लेकित हमारे पास जो है उपराद करना जोड़े हैं। السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ नाजरीन मुहतरम आज हम यहां हज कैम्प में खड़े हुए हज ट्रेनिंग कैम्प है छोटा असार मस्जीद घास मंडी अहल सुन्नत जमात बीजापूर में तकरीबन 20 साल से हज्जियों के लिए तर्वियती कैम्प का इंतिजाम किया जा रहा है लहाजा आज बेशमार हजज एकिराम यहां पर तश्रीव लाए हुए हैं उनको अभी तक हमने सफर की तैयारियों के बारे में और मदिने पाक की जियारत के बारे में और उमरा शरीव के बारे में हमने बताया है उसके बाद फिर हज बैतुल्ला के पांच दिनों के बारे में जो है दीनी मालूमात अता किये जाएंगे और फिर तमाम हजज एकिराम के जो भी सवालात है उन सवालात के जवाबात भी अता किये जाएंगे और हम इलतिमास करते हैं कि इन हुजज किराम से कि ये आलम इसलाम के तमाम मुसल्मानों के लिए और खुसियत के साथ हमारे हिंदुस्तान के रहने बसने वालों के लिए हमारे मुल्क की तरखी के लिए अल्ला तबारक वताला की बारगाह में और हुजूर आखाय दो जहां सल اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دعائیں کرے تاکہ ہمارا ملک ترخی کرے اور ہم تمام جو ہے اخوام کے لوگ ہمارے اس جو ہے ہندوستان میں امن و آمان اور سکون و اتمنان کی زندگی بسر کریں اور آخہ دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش خدم پر ہم چلنے کی کوشش کیا کریں میرا نام سید صادق انواری اشرفی ہے اور میں نور النبی عربی کی سکول بیجاپور میں تقریباً بائیس سال سے یہاں پر بحیثیت عربی معلم خدمت انجام دے رہا ہوں اور میری فراغت جاب نظامی حیدر آباد سے ہوئی ہے جہاں سے میں نے کامل الحدیث کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے دو مرتبہ حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائی پہ وسطہ سال میں نے حج بیت اللہ خود اپنا حج کیا تھا اور گجشتہ سال جو ہے ہمارے کرم فرماؤں کی وجہ سے میں خادم الحجاج کی حیثیت سے حرمین شریفین کے لیے میں جو ہے کی سعادت مجھ کو حاصل ہوئی ہے لہٰذا میں تمام حضرات کے لیے دعائیں کرتا ہوں کہ اللہ تعالی جن کو بھی حج بیت اللہ نصیب نہیں ہوا ہے پیارے آخہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی زیارت نصیب نہیں ہوئی ہے اللہ تعالی ان کو دونوں دروں کی دونوں جو ہے گھروں کی زیارت عطا فرمائے آمین سم آمین میرا نام محمد صفی علی مرتب صاحب سے شعار پیدے ہے میں اس مجید کا رکون ہوں اور ہمارے ابھی صدر جناب نداب صاحب ہیں محمد عیوب نداب صاحب اور یہاں پر ہماری کمیٹی ہے گیارہ میمبرز کی ہم جو ہے ہر سال تقریباً بیس سال سے پروگرام کر رہے ہیں اس سے ہمارے نداب صاحب دس سال سے پرسیڈنٹ ہے اس سے پہلے ہمارے بشیر آمد صاحب منیار انہوں بھی دس سال پرسیڈنٹ ہے ان کے پیریڈ میں دس سال ہم پروگرام کیا ہیں یہاں سے ہر سال مناشی کے حج کے بارے میں پورا تفصیل سے یہاں سے معلومات لیتے ہیں فائز حاصل کرتے ہیں اور اس کے بعد آنے کے بعد ہم کو مل کر بولتے ہیں کہ بہت اچھا یہاں کا انتظام وہاں بول کر میں جو ہم جو ہے آپ بیجاپور انفور کا بھی شکریہ آدھا کرتے ہیں کہ وہ یہاں پر آ کر جو ریپورٹ لیے اور آج میں نے حج کا بھی ہم شکریہ گزار رہے ہیں کہ سب لوگ تقریباً جتنے بیجاپور ڈسیکیل آج میں نے حج ہے سب لوگ جو ہے یہاں پر آج یہاں آئے ہیں اور اس کا جو ہے مناشی کے حج کا انتظام کیا اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں تمام اللہ کے گھر کو جانے والے جو حجی لوگ جا رہے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ کہ وہ یہاں پر آئیں اور ہمارے مسجد میں مناشی کے حج کے بارے میں جو معلومات لیے ان کا بہت شکر گزار ہوں اسلام علیکم رحمت اللہ و برکاتہ اس مسجد میں جو حجاج اکرام کے لیے مناشی کے حج کے لیے جو پروگرام کیا گیا ہے آپ سب لوگ آئے ہیں آپ کا تعدل سے میں استقبال بھی کرتا ہوں اور شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ یہاں پر آئے ہیں لہٰذا آپ سے درخواست ہے کہ آپ جب حرم میں پہنچیں تو ہم سب کے لیے خاص کر کے ہمارے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے دعائیں کریں فیلحال جو ہمارے دعاؤں کے ہم فیلحال محتاج ہیں موجودہ حالات کے حساب سے مسلمانوں کے لیے ضروری ہے آپ سب لوگ آپ سب لوگ دعا کریں اور میں میں بھی دعا کو ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب لوگ کو اپنے گھر تک اور اپنے حبیب کے در تک بلائیں آمین اسلام علیکم سب سے تیز خبروں کے لیے لائک کیجئے شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے بیجاپور انفو چینل کو اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا دنیا